हेलो हेलो स्टुडेंट्स है और फाइनली जो है सीउटी पीजी का करेक्शन विंड़ो ओपन हो चुका है आप जो हम देखेंगे कि सीउटी के जो पीजी के जो अप्लिकेशन फॉर्म के अदर में करेक्शन कैसे करना है ठीक है तो आप सभी लोगों से यह रिक्वेस्ट है कि बिफोर वाचिंग दे वीडियो प्लीज डोंट टेक एनी एक्शन इन यूर फोर्म ऐसे जो आप बहुत बड़ी दुविदा में फास सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम जाएंगे करेक्शन विंड़ो फॉर्स पर क्लिक करेंगे जैसे मैंने क्लिक किया है फिर से जो एक व लोगिन किया है इसके अंदर तो मेरे पास देख सकते हूं यहां पर ओप्शन आ चुका है करेक्शन इन अप्लिकेशन फोर्म और डाउंड लोड कंफर्मेशन पेज ठीक है तो जो हैं क्लिक करेंगे तो चलिए जैसे देखते हैं क्लिक करने के बाद क्या शो करता है मुझे हैं तो यहार में अब आउट ओफ स्टेसन था तो किसी बच्चे के अप्लिकेशन डीटियल मेरे पास आ रही ह CA 16 के अंदर आपको बताऊंगा कि आपको क्या कैसे किसे कबना है तो चस जुए आपको अब इसके ऑस्लिक करते हैं तो क्या शो करते है में इसकी मैंने जैसे Telesi option दिख रहा होगा यह इसलिए दिख रहा है क्योंकि आपकी सारे की सारे प्रोसेस कंप्लीट है तो आपको पहले जो इस पर बिल्कुल कर लिए कि नहीं करना है पर अपको क्या करना है अब जो है आपको बेसिकली यहां पर जो आपको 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 उप्शिन शो कर रहा है इन पर जाना है जैसे परस्नल डीटियल आधार काड़ अपलाइफ एक्जाम सेंटर सब्मेट क्वालिफिकेशन डिटियल अप्लोड दें फाइनल समीट वाल आप कौन-कौन से डीटियल इडिट कर सकते हैं कौन सी नहीं कर सकते हैं इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए जैसा कि यह जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर जैसे मैं क्लिक करता हूं तो कुछ भी नहीं हो पा रहा है ठीक है यह जो इसका जो कलर भी थोड़ा सा देख सक को आप चेंज नहीं कर पाएंगे ठीक है तो यह जो इसके अंदर तो सारी मेरे को ओल्मोस तर्फ दिख रहे हैं यानि कि कॉंटेक्ट डीटियल में एड्रस पर गराम चेंज नहीं कर पा रहा है और जो है यह देख सेकते हूं जेंडर भी चेंज नहीं कर पा रहे हैं चेंज टीटियल से इसमें कोई करेक्शन में है अब सब्सें इमपॉरी प्लाइफ और क्चंट यह घ्याला वेसिर बचों पर लूटाइए सब ढ़ासद को का वर्शा कर सकते हो यह खेंको नहीं गोबस्क्र ना उप्श्कुर्ण सेलेक्ट किया गया है किसी स्टुडेंट के द्वारा वह पी जी क्यों पी डबल फो है यह प्रदर जो भी आप जो है पहले आप यह चेक कर सकते हो कि कौन-कौन आपको कोर्स की नीड है ठीक है आप जो यहां पर सलेक्ट कर पाऊगे ना देन बाद में आप से आप सब्जेक् पेपर कोट चेंज भी कर दिये गए है ठीक है तो आपके लिए ज्यादा टेस्ट पेपर कोट है नहीं आइधिंग एक स्टुडेंट का ज्यादा चीज़ा तीन से चार सब्जेक्ट में इंट्रस्ट होगा तो जो आप अपने टेस्ट पेपर कोट बेसिकली डूंड सकते है स्टुडे के अंदर शारी की सारी डीटियल दी गई है तो आपको यहां पर सबसे पहले क्या करना जैसे आपको जैसे लाइक में विलों करता हूं राजस्तान से तो मेरे को जो है सारे के सारी सेंटर आगर राजस्तान में ही चाहिए तो मैं क्या करूँगा फर्स टोबोल मै हर से यहां करेंसे तो यह कर सकते हैं तो आप क्या चाहिए कि मैं चाहिए इक मुलाख करनी है यह वहाइद क्रिक श्रू है कि सांदि करेंग में तो आप इसको बिल्कुल केरफुली ध्यान से तोड़ा फिल करिए ठीक है आप अपने प्रप्रेंस के साब से बहुत सारी स्टूडेंट ने काफी लोगों ने गलत भी सेलेक्ट कर दिया होगा पहले तो बिल्कुल घबरानी की जोड़ानी आज 20 तारिक हो चुकी है 20 21 22 तीक ह आपको टाइम दिया गया है तो बेफिगर रही है यार ठीक है और हम आपके साथ है बिल्कुल कोई भी इस्यों आता है हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं हेल्प लाइन नंबर वोट्सप नंबर इमेल आइडी सब कुछ आपको दे रखा है इस बच्चे ने जो सिर्फ एक टेस् इसने खटा रहा है तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप जितनी ज्यादा उनुवसेटियां हो सके उतनी ज्यादा सलेक्ट करिए ठीक है आपके कोर्स में जितने कोलेजेज है चाहिए वह गोर्यमेंट हो फ्राइवेट हो प्राइवेट वालों को तो नहीं कर दीजिए अभी तक अगर मैं बात करूं तो सो प्लस कोलेजेज हैं जो कि पार्टिसिपेट कर रही है सीउटी 2022 के अंदर जो कि प्राइवेट और गोर्यमेंट है इसके ज्यादा सेंटल उनुवसेटिज है उसके बाद इस्टेंट गोर्यमेंट कोलेजेज हैं डिम्ड उ कोई उनिवर्सेटी एंट करना हैं तो आपको कोई भी उनिवर्सेटी को हटाना यार गोर्यमेंट लेना जाते हैं उसको यहां पर सलेक्ट जरूर करिए अब मैं क्या करता हूं मैं क्वालिफिकेशन डिटेल्स करता हूं तो यार qualification details में तो बैसकी लिए गुस्थान ही आपकी 10-12 की details है आप उसको change कर सकते हैं भड़ सकते हैं अगर आपने कोई national level exam fight किया olympiad and other आप खेल में बहुत अच्छे है तो आप उसको भी जुरू फिल कर सकते हैं document upload option में जाएंगे तो जो है बच्चे ने जो भी है document upload कर रहे हैं अपने आप गार कोई भी अगर आप correction करते हैं जैसे कि subject and language में अगर आपने कोई correction किया मालोग आपने जैसे कि कोई भी university aid किया गठाया हटाया जो भी है तो आप उसको क्या करिए आप जो भी यहां पर सारा करते हैं उसके बास save and next पर जुरू कलिक करना है तो जस्त जो है अब एक question यह था कि बाया जो है मेरको अपना email id mobile नंबर बगरा चेंज करना है तो वह कैसे करना वह भी देख लेते हैं तो यहार पर देख सकते हो कुछ detail आऄ जिसे candidate का name आप चैंज़ नहीं कर सकते है डीो भी नहींे कर सकते है直接 नहीं चैंज कर सकते हो father's name जेंज कर सकते है mother's name चैंज कर सकते हो guardian का mobile number चैंज कर सकते हो नीचे अगरे आपंगर देखे तो यहां पे यह तेन ऐपो twe patch sart teak यहार मैं हूँ अब जो है जो है जो भी है कॉंटेक्ट डिटियल के अंदर यहां पर क्या होता है यहां पर आपका एड्रस है आपकी लोकलेटी है आपका स्टेट है फिन कोड़ डिस्टिक है मोबाइल लंबर इमेल आइडी है जो आप यह बिल्कुल भी चेंज नहीं कर पार जैसे आप काउंसलिंग स्टार्ट होगी जैसे आपको एंटीय स्कोर देता है फिर जो हम जाएंगे हर युनवर्सिटी की वेबसाइट पर यहां पर अपनी डिटेल करेंगे तो वहां पर अपना इमेल आडी जो है चेंज कर लेंगे मोबाइल नमर चेंज कर लेंगे और ब चुकाओं मैं जिन्दा हूं ठीक है मेरी जो है पत्तिके शुकार करें बदवान तो इस परकार से यह सारा स्चीन होने वाला है और आपको यह प्सक्राइब करेंगा बहुत ही ज़दा और मैंने आपके सारे के सारी कौरीज जोल कर दिये है एक एक जो टीन क्वारीज बेसि करना है जसे पेपर कोड के लिए आप जो है आप जाके यहां पर चैंज कर सकते हैं आपको जो युनिवसितियां एड करनी है घठानी है तो जस्त आप यहां से कर सकते हैं ओके और क्वालिफिकेशन डॉकुमेंट अधर का आपका सोल्यूशन होई चुका है